हेलो एवरीवन, आज हम total quality management जिसको शॉर्ट कोड MGT510 से भी रिकॉग्नाइज किया जाता है उसकी Assignment 1 का Solution देखने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं जी। तो इस assignment में हमें एक आ, केस गिवन है, आप इसको टैली कर सकते हैं अपनी assignment के केस के साथ कि ये वही है जो कि आपको भी गिवन है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे डिस्प्ले किया। अदरवाइज I have observed कि आप लोग लीस्ट इंटरेस्टेड होते हैं in knowing about the case details, तो I won't be reading out the details of this case. तो हम स्ट्रेट अवे जंप करेंगे इनकी आंसर्स की तरफ, ठीक है। तो ये इसके अगेंस्ट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और अब जाते हैं आंसर्स की तरफ जी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का answer is appraisal cost. जो हमें पीछे केस गिवन है आ, उसके अगेंस्ट ये पूछा गया था कि होंडा किस टाइप की क्वालिटी कॉस्ट जो है वो एग्जीक्यूट कर रहा है, ठीक है। तो there are four different types of quality cost. एक हमारे पास प्रिवेंशन कॉस्ट है, ठीक है, दूसरी हमारे पास अप्रेजल कॉस्ट है, तीसरी हमारे पास इंटरनल फेलियर कॉस्ट है और चौथी हमारे पास एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट है। तो जो केस स्टडी थी उसके अंदर जो हमें डिफरेंट एट्रीब्यूट्स गिवन थे कि जिस पर होंडा पैसे खर्च कर रहा है या बिलीव करता है कि वो उन चीज़ों पर खर्च करेगा, वो ये थी, ठीक है, ये सारी की सारी, और ये सारी की सारी जो है वो कवर होती है हमारे पास अप्रेजल कॉस्ट के अंदर, ठीक है। तो फर्स्ट का answer is appraisal cost. Next देखते हैं। नेक्स्ट answer को रिव्यू करने से पहले हम उसके क्वेश्चन को ज़रा एक बार समझ लेते हैं कि briefly discuss four potential challenges of implementing quality control circle activities. इसको क्वालिटी कंट्रोल सर्कल एक्टिविटीज़ भी कहते हैं और क्वालिटी सर्कल एक्टिविटीज़ भी कहते हैं। इसमें होता ही है कि मिनिमम तीन एम्प्लॉयज़ या मैक्सिमम बारह एम्प्लॉयज़ का एक ग्रुप होता है जो कि एक ही ऑर्गेनाइजेशन में सॉर्ट ऑफ एक ही तरह का काम कर रहे होते हैं, लेकिन उस काम को करने में उनको कुछ चैलेंजेस आते हैं, ठीक है। तो ये चैलेंजेस उनको खुद भी आ सकते हैं या वो और एम्प्लॉयज़ को भी देख सकते हैं कि उनको चैलेंजेस आ रहे हैं। तो ये क्या करते हैं कि मिलजुल कर उन चैलेंजेस का, उन प्रॉब्लम्स का हल निकालते हैं, ठीक है, जो उनको काम के दौरान फेस करना पड़ रहे हैं। अब उस हल को निकालने के लिए वो ब्रेनस्टॉर्मिंग भी कर सकते हैं या कोई भी और एक्टिविटी कर सकते हैं, लेकिन करते हैं कि जो भी Solution ये लोग डिराइव करते हैं या आइडेंटिफाई करते हैं वो फिर अपनी मैनेजमेंट को सजेस्ट करते हैं और मैनेजमेंट जो है इनको हेल्प करती है फिर उन Solutions को एग्जीक्यूट करने में। तो ये कहा गया है कि जो तीन से बारह लोगों का ग्रुप होता है एम्प्लॉयज़ का, आ, ये क्वालिटी सर्कल एक्टिविटीज़ जो करते हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में आ, कौन से चैलेंजेस आते हैं, उसमें कहा गया है कि जी फोर, चार का जिक्र करें, ठीक है, और उनको ब्रीफली डिस्कस भी करें, सिर्फ नाम नहीं लिखना है। तो ये वो चार पोटेंशियल चैलेंजेस हैं आ, जो कि क्वालिटी सर्कल के ग्रुप को फेस करना पड़ते हैं। First one is lack of management commitment, second one is non implementation of suggestions, third one is non positive attitude of employees in management, और fourth and last one is non recognition of efforts. तो इनकी ब्रीफ डिस्क्रिप्शन भी गिवन है, आप इसको खुद से अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं। इन केस आपको कुछ वर्ड्स बहुत कॉमन लग रहे हैं उनके आप सिनोनिम्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इसको थोड़ा और एक्सपैंड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। बहरहाल ये टू the point लिखा हुआ है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी assignment के लिए, ठीक हो गया। तो उम्मीद है आपको आज की assignment पसंद आई होगी। इस चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें और कमेंट्स दीजिएगा। Thank you for watching this video.